नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है गुरुमुखी साधना चैनल पर। और मैं ज्ञानूराम आशा करता हूँ कि आप सभी भाई बहन अच्छे होंगे, वह स्वस्थ होंगे। मित्रों, जैसे कि मैं ग्रामदेव क्षेत्रपाल वगैरह की की साधना डाल रहा हूँ, कुल देवता वगैरह की, तो उनमें से आज तक जो आज मैं मंत्र साधना लेके आया हूँ, ये बहुत कम लोगों को पता है। उनको ये तो पता है कि दस दिशाएँ होती है, लेकिन उसका भी एक द्वारपाल रक्षक होता है। दसों द्वार, दसों, वो कहते हैं ना, दसों दिशाओं से रास्ता खुल जाना, दसों दिशाओं से फायदा भाग्य बदल जाना, या दसों दिशाओं से आना शुरू हो जाता है धन। तो वो भी दिगपाल की किसी की साधना करने से दसों दिशाओं में उनको मतलब दसों दिशाओं का कोई भी प्रकोप उनको मिलेगा। जैसे चित्र से लेना है कि दिशा से लेना है कि किस चीज़ से हम लोगों को फायदा लेना है, कला लेके, कला उतार के अपने अंदर, तो दिगपाल की ये अब करो साधना। इस साधना को करने के बाद एक तो आपको कभी भी ज़िंदगी में किसी का तंत्र आपके ऊपर नहीं हो सकता, भूत प्रेत नहीं आ सकता, क्योंकि हर दिशा उनके भूत प्रेत नेगेटिव नेगेटिव एनर्जी को बांध देगी, नेगेटिव चीज़ आने नहीं देगी किसी दिशा से। तो फिर तो दिगपाल होता है वो सबसे पहले तो रक्षा के लिए सबसे बड़ी एक कुंजी होता है। दिगपाल की साधना कर लेता कोई तो उसको फिर ज़िंदगी में मतलब कि उनको प्रसन्न कर ले कोई, तो फिर उसको कभी कोई सुरक्षा का धारण करने की जरूरत ही नहीं है कभी। जी हाँ, उसको कभी ज़िंदगी में अपने पैर सुरक्षा का धारण करने की जरूरत नहीं, क्योंकि उनका दसों दिशाओं से स्वतः ही वैसा सिस्टम रहता है, दसों दिशाओं से उनको फायदा मिलेगा। बाकी ये साधना किन किन लोगों को करनी चाहिए वो भी बता दूँ। ये मतलब कि हर आदमी को करनी चाहिए, हर व्यक्ति को करनी चाहिए। इसको बच्चा, बूढ़ा, स्त्री पुरुष कोई भी कर सकता है, ये साधना करनी चाहिए। स्त्री है वो स्त्री को इष्ट मान के करें, जैसे मतलब देवियों को इष्ट मान के करें, और जो पुरुष है वो तो फिर महादेव या इन्हों को ही करे, ठीक है ना, वो अपने पुरुषों को मान के करें। ये इसका विधान है, ठीक है। और इसका ही षोडशोपचार पूजन है, पंचो पंचोपचार षोडशोपचार दोनों को देख लेना, वीडियो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन्हों का लिंक है। और जो जो इसका मंत्र है वो भी आपको बता देता हूँ मैं। मंत्र है ओम दिगपाल भयो नमः, ओम दिगपाल भयो नमः, ओम दिगपाल भयो नमः, ओम दिगपाल भयो नमः। ये है मंत्र, ठीक है। मंत्र आपको वीडियो मिल जाएगा। और इसका एक हज़ार आठ बार जाप जाप करना है और एक मला इसका हवन कर देना है नॉर्मल हवन सामग्री से, ठीक है। उसमें नॉर्मल हवन सामग्री में घी मिलाकर हवन सामने बना के, तो ये कोई भी कर सकता है, अपने घर पे कर सकता है और फायदा ले सकता है। तंत्र वालों के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि फिर वो अगर कोई तंत्र में आता है और तंत्र का पूरा खिलाड़ी बने, तंत्र भी मित्रों कोई छोटी चीज़ नहीं है। तंत्र का मतलब ये नहीं कि हर चीज़ का मंत्र जाना, नहीं, तंत्र का मतलब ये है कि खतरों से खेलना, खतरों से खेलना और खतरों से बचना और खतरों में डालना, तंत्र का खेल ये होता है। तंत्र बहुत गहरी चीज़ है। तंत्र में सिर्फ दो शब्द बोलने के, तंत्र में आके दो शब्द बोलने से क्या सा क्या हो सकता है, ये भी है। अगर हमारे अंदर तंत्र खुल जाए और षटकर्म खुल जाए तो। इसलिए आपने देखे होंगे कि जो बड़े बड़े तांत्रिक रहे होंगे या बड़े बड़े तंत्र खिलाड़ी रहे होंगे या गोरी रहे होंगे, तो वो क्या करते हैं ना, वो तंत्र में आने के बाद उनको फिर परिवार का सब चीज़ का परित्याग करना पड़ता है। अगर वो परित्याग ना करे तो उनकी जैसे आशा है, मतलब वो रहती है, उनकी वाणी से उनका नुकसान हो जाएगा परिवार का, ऐसा हो जाता है। तो सबसे पहले तंत्र को समझना पड़ेगा। तंत्रों में बहुत प्रकार की विद्या आती है, उनको भी समझना पड़ेगा। तो ये देव आराधना करो, देव आराधना से इनों की कृपा से सही रास्ता है वो स्वतः ही वो खोल देते हैं, ठीक है ना। आज का मंत्र है वो मैं आपको सुना देता हूँ। ओम दिगपाल भयो नमः, ओम दिगपाल भयो नमः, यही है। धन्यवाद मित्रों, जय सिया राम, जय हनुमान।